जोहार। आज इस मंच पे INDIA, जो आप देख सकते हैं, उत्तर से लेके दक्षिण तक, पूरब से लेके पश्चिम तक, पूरा यहाँ समागम है। विभिन्न विभिन्न लोग विचारों, उम्मीदों, आशाओं के साथ जुड़ा ये हमारा INDIA है। और यहाँ आए सभी जन सैलाब जो हमारे सामने बैठे हैं, धूप में जो अब रात हो चुकी है और इतनी कड़ी मेहनत जो हम लोगों को मिलती है, आज यहाँ मंच पे आसीन जितने मान्यगण हैं वो आपके द्वारा चुने जाते हैं। और सबसे बड़ा धन्यवाद आप लोगों को कि आपका प्यार, आपका स्नेह और आपका आशीर्वाद आने वाले चुनावों में अपने भविष्य को अगर आपको चिंता है तो उसको बदल करके दिखाइए, क्योंकि सामने में जो तानाशाही शक्ति खड़ी है वो आपके अधिकारों और हक का हनन करने के लिए खड़ी है। क्योंकि जिस तरीके से महाराष्ट्र में भी लोगों को खरीदकर यहाँ की सरकार तोड़ी गई, लेकिन झारखंड में हमारे महागठबंधन के सभी विधायकों ने मिलकर उस शक्ति को दिखाया कि जितनी भी बड़ी शक्ति क्यों ना आ जाए, झारखंड की सरकार को हिला नहीं पाई है। चेहरा बदल गया है। चंपई चाचा जी यहाँ बैठे हैं, हेमंत जी के नेतृत्व में पिछले चार वर्षों से जितनी कल्याणकारी योजनाएं बनाई गई हैं, जिसमें महिलाओं, बेटियों, बच्चों, बुजुर्गों, दिव्यांग सबके लिए योजनाएं हैं, और आज उसी योजनाओं को आगे बढ़ाते हुए हमारे वर्तमान माननीय मुख्यमंत्री जी चंपई चाचा जी अग्रसर हैं, उसको तेजी से बढ़ा रहे हैं। जिस षड्यंत्र से आज मेरे पति को जेल में डालने का प्रयास किया गया, आने वाले समय में बहुत सारे और भी लोग होने वाले हैं, उनका नाम जुड़ने वाला है। लेकिन मेरी यही दरख्वास्त है सभी पार्टी के लोगों से, सभी गणमान्य लोगों से, सभी जनसैलाबों से जो सामने बैठे हैं कि आपको लड़ना नहीं, आपको डरना नहीं है, क्योंकि आज झारखंड में एक लाइन बहुत मशहूर हो रही है, झारखंड झुकेगा नहीं। और आज इस शिवाजी पार्क के ऐतिहासिक मैदान से मैं उस तानाशाही शक्ति के खिलाफ ये कह देना चाहती हूं, INDIA झुकेगा नहीं और INDIA रुकेगा नहीं। हमारे माननीय rahulgandhi जी की महीनों की ताकत जो आपसे मिली है, अपना पसीना बहा के उन्होंने किया, आप लोगों को अपने साथ जोड़ करके किया। आज मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद और आभार करती हूं, क्योंकि उन्होंने मणिपुर की उस धरती को चुना जहां उस समय आग लगी हुई थी। मैं एक आदिवासी वर्ग से आती हूं। उस समय मणिपुर का जो हाल हो रहा था, खासकर महिलाओं के साथ जो हाल हो रहा था, उसकी सूद लेने वाला कोई नहीं था। आज भी वहां की राज्य सरकार मूक है, केंद्र सरकार मूक है, लेकिन हमारे माननीय rahulgandhi जी का हृदय इतना बड़ा है, उनको वो पीड़ा दिखी और उन्होंने उस धरती को चुना, जिसके लिए मैं आपको बहुत बहुत आभार करती हूं। मेरे ससुर जी शिबू सोरेन जी, उन्होंने भी महाजनों के खिलाफ उस लड़ाई को लड़ा था और आज Hemant Soren जी भी उसी लड़ाई को लड़ते लड़ते आज जेल के अंदर चले गए। लेकिन हमारे यहाँ की महागठबंधन सरकार आज उन्होंने दिखा दिया, झारखंड पीछे नहीं है। झारखंड का वो कद्दावर नेता जो आज यहां से शक्ति लेके गया था, आज भले वो जेल के पीछे है, लेकिन आने वाला वक्त, आने वाला चुनाव ये दिखा देगा कि झारखंड में अब भाजपा का कमल कभी नहीं खिलेगा। वहां अगर रहेगा तो महागठबंधन की सरकार रहेगी। अंत में आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद है, बहुत बहुत जोहार है। जय हिंद, जय झारखंड।